जैक मा ने बड़ा से हॉल में सारे एम्प्लॉयज को बुला लिया और स्टेज पे खड़े रह के कहा कि आपके पास में दो ऑप्शंस है। पहला ऑप्शन है कि मैं अभी आपको इतना सा बोनस दूं, या सेकंड ऑप्शन है कि हम लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करें, मैं आपको इस बार कोई भी बोनस नहीं दूं और फिर नेक्स्ट ईयर जो है ना मैं आपको इसके टेन टाइम्स बोनस दूं। और सबने कहा कि सर ठीक है, हम लोग आपको सपोर्ट करने के लिए रेडी है, इसके टेन टाइम्स हमें बोनस चाहिए। अगर यही थियोरी को हम लोग थोड़ा सा लाइफ में जो है वो ले तो इसका ये मतलब हो सकता है कि अब भी मैं ना छोटा खुशी के लिए ज़्यादा अमाउंट स्पेंड नहीं करूं और वो छोटी खुशी को जो है वो इग्नोर करूं, उसको सैक्रिफाइस कर दूं। क्यों? क्योंकि मुझे थोड़े दिनों के बाद ना दस गुना बड़ी खुशी चाहिए। अगर आप ये थियोरी को समझ सकते हो तो ट्रस्ट मी, जितने सारे बिजनेसमैन होते हैं ये थियोरी को फॉलो करते हैं कि मैं आज बड़ी एक्सपेंसिव कार नहीं लूंगा, मैं आज बड़ा घर नहीं लूंगा, मैं थोड़ी देर वेट करूंगा, मैं बिजनेस को चलाऊंगा और पैसे इकट्ठा करके मैं बहुत बड़ा घर लूंगा, बहुत बड़ी कार लूंगा, बहुत बड़े वेकेशन पे जाऊंगा। मैं आज एकदम छोटे से दो दिन के वेकेशन के लिए नहीं जाऊंगा, वो सैक्रिफाइस कर दूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे वन मंथ का वर्ल्ड टूर करना है। अगर ये माइंडसेट आप रखते हो तो ही आप सक्सेसफुल हो सकते हो, तो ही आप बहुत एक्सपोनेंशियली सक्सेसफुल और फाइनेंशियली सेटिस्फाइड हो सकते हो। तो कौन सी ऐसी एक्सपेंसेस है जो हम लोग इमोशनल फूल होके अभी कर देते हैं, जिसके कारण ना हमें ये फ्यूचर ग्रोथ में जो है वो दिक्कतें आ जाती है। जो रिलेटिव है मेरा हमेशा रोते रहता है कि यार मेरे पास में अच्छी गाड़ी नहीं है, मेरे पास में अच्छी गाड़ी नहीं है। और बस एक साल पहले ना उसने शादी किया था तो एकदम कमाल का वेडिंग किया था, इतना एक्सपेंसिव वेडिंग किया था, मेरे ख्याल से 20-25 लाख रुपया खर्चा करके वेडिंग किया था। मेरा ये कहना है कि वो 25 लाख रुपए का वेडिंग के जगह पे अगर तूने 5, 7, 10 लाख रुपए की वेडिंग की होती तो शायद आज तेरे पास में 15 लाख रुपए की कोई अच्छी कार होती जो तेरा ड्रीम है, राइट। तो सबसे पहले तो I personally believe कि अगर आपका मैरिज में आप बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा कर रहे हो तो that's an emotional foolish decision, right. मैं को मालूम है कि शादी एक ही बार होती है, तो मेरी शादी में तो इतना खर्चा नहीं हुआ था, मेरी शादी में सिर्फ 20-25 लोग आए हुए थे, एकदम ही छोटी शादी थी। तो एक्सपेंसिव मैरिजेस, बहुत बार क्या होता था ना, मैं बहुत बड़ी बड़ी कॉर्पोरेट कंपनीज में जाता था सेशंस के लिए। मुझे याद है मैंने एक आईसीआईसीआई बैंक का एक सेशन लिया था और तभी मेरे पास में मारुति इको कार में मैं गया था, कमाल का सेशन हुआ था। तो जो वहाँ के मैनेजर है वो मुझे नीचे छोड़ने तक आए थे। जस्ट इमेजिन ना, एक मैनेजर जिसका पाँच लाख रुपया पर मंथ का सैलरी है वो आपको नीचे छोड़ने के लिए आता है। और जब भी मैं फिर मारुति कार में बैठा था तो उसने मुझे पूछा था कि सर आपके पास में ये कार है, I am so surprised.
मुझे बहुत ज़्यादा एम्बेरस हुआ था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि मैं इमीडिएटली दूसरे दिन जाके जो है वो अच्छी एक्सपेंसिव कार खरीदूं, क्योंकि मैं इमोशनल एक्सपेंसेस में बिलीव ही नहीं करता। तभी बड़ी कार, एक्सपेंसिव लग्जूरियस कार, ये मेरा मोटिव नहीं था। मेरा मोटिव बिजनेस को ग्रो करना था, एम्प्लॉयज़ को बढ़ाना था, you know. And fortunately today I have a good dream car which I always wanted, right. लेकिन मुझे लगता है कि तभी अगर मैं शायद वो इमोशनल फूल होके कोई बड़ी सी गाड़ी ले लेता तो आज शायद ये मैं कार मेरी अभी वाली नहीं ले पाता। बहुत सारे लोग बोलेंगे नहीं नहीं, लेकिन लाइफ में एंजॉय करना भी तो बहुत ज़रूरी है, एक्सपेंसिव हॉलीडेज़ हो नहीं, बट हॉलीडेज़ तो होना चाहिए। हॉलीडेज़ डेफिनेटली होना चाहिए, लेकिन आप बिजनेस में हो, आपको एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चाहिए, तो आपको एक छोटा सा बजट बनाना है कि दुबई जाने के जगह पे मैं गोवा जाऊँगा, you know, Singapore जाने के जगह पे मैं बॉम्बे जाऊँगा, I don't know, you know, five star hotel में रहने की जगह पे मैं थ्री स्टार होटल में रहूँगा, बड़ा सा बूफे की जगह पे मैं अला कार्ट में कुछ मंगा लूँगा। तो ऐसे आप छोटे हॉलीडेज़, कम एक्सपेंसिव हॉलीडेज़ ले सकते हो, but expensive holidays till the time you become super successful completely out. यहाँ पे कमाल का मार्क क्यूबन का वो था। मार्क क्यूबन ने जब भी अपना बिजनेस बना रहा था, यू नो, तीन चार साल, उसने एक भी वेकेशन नहीं लिया था। वो वेकेशन ले सकता था क्योंकि पैसे वो बना रहा था, लेकिन उसने ये थियरी को फॉलो किया, उसने एक भी वेकेशन नहीं लिया। और जब भी फिर उसने थर्टी मिलियन डॉलर्स या फोर्टी मिलियन डॉलर्स में अपनी कंपनी सेल कर दी, उसके बाद उसने वन ईयर का एक एयरलाइन का पास लिया था फर्स्ट क्लास का, जहां से वो दुनिया में कोई भी डेस्टिनेशन में जो है वो एयरलाइन से फर्स्ट क्लास में जा सकता है। So this is what happens when you wait, grow your business and then start spending when the time comes. I love gadgets. मेरे पास में आईफोन है, मेरे पास में बोस के स्पीकर्स है, मेरे पास में बोस के हेडफोन्स है। I love gadgets, लेकिन ट्रस्ट मी ये आज मेरे पास में है जब भी CelebritySchool में इन्वेस्टमेंट आ गई है, जब भी CelebritySchool में इतने सारे वन मिलियन प्लस यूज़र्स आ गए हैं। जब भी मैंने ये शुरू किया था तभी आई वॉज वेरी कंजर्वेटिव कि मैं ये सारे गैजेट्स में पैसे खर्चे नहीं करूंगा। मैं हमेशा सोचता था कि ये बोस का जो स्पीकर है, यू नो, होम थिएटर मेरे घर पे लगा हुआ है, आज वो पाँच लाख रुपए का है, तो मैंने सोचा था कि वो पाँच लाख रुपए का होम थिएटर लगाने से अच्छा है कि वो पाँच लाख रुपए मैं डिजिटल मार्केटिंग में डालूं और उससे ज़्यादा पैसे कमाऊं। तो मुझे कमेंट्स में बताइए कि ऐसे कौन से और एक्सपेंसेस है जो एज इमोशनल फूल्स हम लोग करते रहते हैं, जिसको कंट्रोल करने से जो है आप बहुत ज़्यादा सेविंग कर सकते हो, वो सेविंग से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो या वो सेविंग से आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, right. Thank you so much. This is Siddharth Prabhakar. Start saving and with that saved money start your own business.